नवश्कार प्रवस अक्षी नियूस नेट्वक और आप सभी का स्वागत है उत्रखंड में जल्द ही समान नागरिक सहिंता लागू होने की संभावना को देखते वे इसका विरोध तेज हो चला है जहां एक और तमाम मौलवी मौलाना कह रहे हैं कि हिंदू स्टेट बनने की की दिशा में बढ़ाया जा रहा कदम है तो वहीं बीजेपी का कहना है कि कट्रपंथी ततों और वोट बैंक की राडिती करने वाली पार्टियां ही विरोध में नजर आ रही है इस वेच राज्य के मुख्योंतरी पुशकर चेंग धामी ने कहा है कि सबसे बात करने के और यूसीसी लागू करने के लिए हमने कमेटी का गठन किया था और कमेटी ने सभी स्टेक होल्डरों से बात की है विविन्न विविन्न समुदाय के लोगों से बात की है सभी के बीच में जाके जनता के सुजाव भी लिए हैं बीदी विसेशक्यों से भी बात करी है सबसे बात करने के बाद अब उनका ड्राफ्ट लगबक तैयारी पूरी हो चुकी है और जैसी हमको ड्राफ्ट मिलेगा हम इसको लागू करने की रिसाम आगे बढ़ेंगे समान नागरिक सहिता उत्राखंट के अंदर हम जब इसको लाए थे तो हमने कहा था कि सभी धर्म सभी पंत सभी समुड़ाए सब के लिए हम एक समान कानू उत्राखंट के अंदर लागू करने की रिसाम आगे बढ़ेंगे हमारी तो पिक्छा है कि हिंदुस्तान के सभी राज और शीद फिरंगी मh Class ने भी समान ₃ flourish सहिता के मुद्दे पर उत्राखंट सरकार की अलोछनक की है उत्राखंट के मारेंध्री फूशRO صिंघ दामी जी हमारी पहल कि है सामान की नागरिक सहिता को लागू करने की और वो पूरे हिंद्स्तान में अपनी सटेट उत्रा तर इसमान नाग्रिसाहिंता गौवा में लागू हो चुका है और सालों से लागू है मगर वहां के जो स्यासर्दा हैं उनों ने कभी इस तरीके से फंद्यू इस तरीके से थी कीज जने की के बात नहीं हैं और यह उनकी गलत फ़मी है ला कमिशन उफिंडिया ने जो सर्कुलर जारी किया है तो वो सर्कुलर में 30 दिन का टाइम दिया है कि 30 दिन में राए लोग अपनी पनी दें ये 30 दिन का टाइम उनका देना नाकाफी है और बहुत कम है कम से कम कम से कम 6 मेहने का वक्त देना चाहिए और इससे पहले भी लाकमिशन ने सर्कुलर जारी किय आज से पांच साल गुजश्चता तो वापस लेना पड़ा उस से पहले भी सरकुल जारी किया था वो भी वापस करना पड़ा और धामी जी का भी कि जो कमीटी है और इनका जो मसवधा है वो भी एक नएक दिन बैक फुट पर आएगा और ये इन्शालला किसी सूरत पर लाग पर अधिया है अवाम की अगर मर्जी है तो उस पर अमल किया जाएगा और जहां तक महिलाओं की बात कर रहे हैं तो वो सरासर जूट बोल रहे हैं कोई भी महिला नहीं चाहती है कि एक सास्विल कोट नाफिज हो चूंकि उस समाज का ताना बाना बिकर रहा है और जो यहां पर हिंदुस्तान का जो कल्चर है तहजीब है वो पारा पारा होकर रह जाएगी आदिवासियों का अलग कल्चर है दलितों का अलग है मुसल्मानों का सिक्खों का अलग है हिंदूं भी अलग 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 तबकात है उन तबकात में भी अलग अलग कल्चर है तो ये पहां पे क्या हालात हैं और अलरी लॉग कमिशन के सामने ये मामला है तो विदाउट दी रिकमेंडेशन और फाइनल डिसिशन अफ लॉग कमिशन कोई स्टेट इसको कैसे लागू कर सकता है बरहाल ये अपने आप में बड़े कॉंस्टिटूशनल सवालात हैं लेहाजा अलहा ना किया जाएं और हर शहरी को पूरे आज़ादी के साथ अपने माईं अपने मजाहिब पर अमल करने की आज़ादी को बरकरा रखा जाया और यही अपने मुल्क की खुब सूर्प है और यही अपने मुलक के कॉंस्टिचूशन की रूख और बुनियादी मकसद है उन्ता की दायम है यह उनिफॉर्म सिविल कोट पर जो बार की सिलसले में जो बार बार आवादे उठाई जा रही है और जो उत्राखंड के सीम साहब ने भी कहा है हम लोग यह समझते हैं कि य कि इस मचले की गताई भी जरूरत अभी मुलक को नहीं है और आप सब जानते हैं कि मुज़र्म से ले करके उत्राखंड तक जो मुलक के हालात हैं उसमें जरूरत इस बात की है कि जो आम शहरीयों के मसाइल हैं उनको हल किया जाए और जगह जगह जो तशद्द्द के वाकि कोटी जारी का रखी है तो लौकमीशन के किसी भी फाइनल डिसीशन से पहले कोई स्टेट किस तरीके से अपने स्टेट में इसको लागू कर सकता ये भी एक बड़ा सवाल या निशान है और बार बाद ये बात कही गई है कि उनिफॉर्म से विल कोट का मसला से मुसलमानों का नहीं है बलकि तमाम इस मुलक के तमाम बाशंदो से उसका तालुख है सब कमुनिटीज के अपने परसनल लौज हैं से मुसलमानों ही के परसनल लौज नहीं है तो लहादा यूनिफॉर्म से विल कोट से जितने भी परसनल लौज हैं जितने भी कस्टम टेडिशन हैं जि भी युनिफॉर्म सिबिल कोड लागू किया जा है अलरीडी दूसरे कवानीं तमाम मुल्क के लिए यकसा है युनिफॉर्म है और सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा फैमली लॉस से रिलेटेड ही अलग है और अपने मुल्क के कॉंसिटूशन ने इस बात के सभी शहरीं को इजाज़त दी है कि अपने मुल्क पर पूरी देते वे कहा है कि यह मुस्लिम समधाई के लिए अस्विकार है क्योंकि इससे भारत की एकता और अखंडता को चोट पहुंचती है जमियत उलिमाई हिंद के अध्यक्ष मौलाना अरशद मंदी ने यह भी कहा है कि नागरिक सहिंता लाने के खिलाफ सड़क पर उतर कर प्रदेशन नहीं किया जाएगा बलकि कानूनी दायरे में रहकर इसका विरोध होगा हम आपको बता दें कि उत्तराखंड का रहे हो या समान नागरिक सहिंता यह बीजेपी का बैचारिक मुद्धा है हम इस पर डटे हैं आने वाले समय में यह दिन देखने को मिलेगा कि भार्ती जनसंक के रूप में काम करते थे तब भी और जब भारती जनता पार्टी के रूप में काम कर रहे हैं तब भी जमु कास्मिर से धारत 370 अटाने का मामला हो चाहे अउध्या में रामला की जन्म मुहवी पर भब्बे मंदिर निर्माण कराने का हो और चाहे सामान नागरिक सहीता का मामला हो हमारे बैचारिक मुद्दों के छट के नीचे जो इसका विरोध करते थे चाहे नाटक करके ही आधे मन से ही उनको आना पड़ा उनकी विचारधारा फेल हो गई भाग विचारधारा जीद गई सामान नागरिक सहीता यह भारती जनता पाटी का बैचारिक मुद्द और इस तब डटे हुए और आने वाले समय में वह भी दिन देखने को मिलेगा ऐसा मेरा भी विश्वास है देश का भी विश्वास जहां तक राश्ट्री सतर पर समान नागरिक सहीता लाए जाने की बा सभी समन् finalement पक्षों को सोजहाउ भीजने के लिए एक महीने का समय भी दिया है इससे पहले 21फे विधि अयोग ने समानाowego की परती और समानागरिक था पर दो मौकों पर सभी हित्यदार्कों के विचारब मांगे थे 21 में विधी आयोग का कारेकाल अगस्ट 2018 में समप्थ हो गया था जहां तक इस मुद्दे पर राजनीतिक जाएज ठहराने के लिए व्याकुल है वहीं बीजेपी ने पलेटवार करते वे कहा है कि उस्तम ने अदालतों ने समाननागरिक सहिता की वकालत की है बीजेपी का कहना है कि समाननागरिक सहिता राज्य के नीती निदेशक से धांतों का हिस्सा है और यह कुछ ऐसा है जिसे हम हमारे समिधान निर्माताओं ने समिधान में शामिल करना महत्पूर समझा बीजेपी का यह भी कहना है कि विदी आयोक एक सोतंत्र दिकाय है और उसने समान नागरिक सहिंता पर सारजुनिक विचार विवर्ष के लिए भी इस तिशा में कदम उठाया है अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बैल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके